Hello students, good morning to all of you. So आज करेंगे हम एटम्स के बारे में। इससे पहले हमने डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी के बारे में स्टडी कर चुके हैं। तो आज एटम के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं एटम क्या है। Atoms are building blocks of all matters, यानी कि प्रत्येक जो मैटर है आपका वो एटम से ही मिलके बना होता है, ठीक है। यानी कि वैसे एटम भी खुद में एक मैटर है, इसका भी ध्यान देना, क्योंकि मैटर और मैटर आपस में मिलेंगे तो एक न्यू मैटर बनेगा, ठीक है। जैसे मैंने चौक का एग्जांपल आपको दिया था, ठीक है। अगर जैसे चौक है जिसे हम ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं, तो ये भी एक प्रकार का मैटर है, लेकिन ये जो मैटर है ये किससे बना है, ये बहुत छोटे-छोटे मैटर से मिलके बना है। तो मैंने कहा कि जो सबसे छोटा मैटर है उसको हमने अभी के लिए एटम नाम दिया है, ठीक। तो वही चीज़ है। अब सेकेंड पॉइंट है, according to modern atomic theory an atom is the smallest particle of an element, takes, takes place, takes part in chemical reaction. यानी कि मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है कि एटम ही वह स्मॉलेस्ट पार्टिकल है जो किसी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, तो इसका भी ध्यान देना। और ATOMS ARE VERY SMALL and which can't be seen even through very powerful microscope. Atom इतने छोटे होते हैं कि ब-, अच्छे से अच्छे पावरफुल अगर माइक्रोस्कोप को भी यूज़ करें तो एटम को हम देख नहीं सकते हैं। तो अगला पॉइंट है इसका, atomic radius is measured in nanometers, ठीक है। यानी कि इनका जो एटॉमिक रेडियस है उनको नैनोमीटर में मेजर करेंगे, और नैनोमीटर का मीटर के साथ जो रिलेशन है one nanometer is equal to होता है ten to the power minus nine metre. ध्यान देना, अगर ये टेन की पावर माइनस नाइन है ना, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं equal to one upon one के पीछे नाइन जीरो लगा दो इस तरीके से, ठीक है। तो one nanometer is equal to इतना मीटर होता है, ये रिलेशन है। बाकी यहाँ पर कुछ पार्टिकल्स दे रखे हैं, एग्जाम्पल देखो यहाँ पर एटम ऑफ हाइड्रोजन है तो इसका रेडियस है ten to the power minus ten, molecule of water है तो टेन की पावर माइनस नाइन, और ऐसे ही मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन है ten to the power minus eight. तो इसी तरीके से कुछ यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम्पल दिए हुए हैं, ठीक है। अब क्या है कि मॉडर्न डे में मैंने स्टार्टिंग में बताया है कि आपको कि, अ, लगभग 118 एलिमेंट अभी तक डिस्कवर हो चुके हैं, ठीक है। तो डिस्कवर हो चुके हैं, तो इनका जो सिंबल है तो किस तरीके से इनको रिप्रेजेंट करेंगे, तो सबसे पहले हम देखते हैं हिस्टोरिकली। इनिशियली जो डाल्टन थे ना, ठीक है, अ, Dalton was the first science, scientist to use the symbol of elements, यानी कि एलिमेंट्स के लिए सबसे पहले जो सिंबल्स का यूज किया था वो डाल्टन ने किया था। फिर, अ, Berzelius suggested that, uh, the symbol of, uh, elements should be made from one or two letters of the name of the elements. तो बाद में बर्जिलियस ने क्या कहा कि कोई एलिमेंट जिसका नाम जैसे मान लो कोई भी है, जैसे कोबाल्ट है, ठीक है, तो कोबाल्ट जैसे नाम है तो सी ओ, यानी कि दो लेटर आपने लिए और इस तरीके से इसको लिखना है आपको। तो इसको जनरली दिया था बर्जिलियस ने ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। लेकिन उससे पहले जब डाल्टन ने इन लोगों ने किया था तो उस टाइम पे इन्होंने कुछ इस तरीके के सिंबल यूज़ किए थे, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन के लिए ये सिंबल यूज़ किया था, फॉस्फोरस के लिए ये, तो आयरन के लिए ये। लेकिन अब दिक्कत क्या आएगी, क्योंकि अभी के टाइम पे 118 एलिमेंट्स डिस्कवर हो चुके हैं। अब हो सकता है इन फ्यूचर इनकी जो संख्या है वो इंक्रीज होते जाए। तो यहाँ पर को जो ये वाली ट्रिक है ये थोड़ा सा ज़्यादा रेलिवेंट नहीं होगा, इसलिए इसकी जगह पर बर्जिलियस ने नया कॉन्सेप्ट दिया कि आप ऐसा कीजिए, जो एलिमेंट है उसके नाम के दो वर्ड लीजिए, जैसे एल्यूमिनियम है ए एल करके, तो इसका सिंबल इस तरीके से आप लोग यूज़ कीजिए, ठीक है। तो ये जनरली सजेस्ट किया था बर्जिलियस ने। बाकी डाल्टन ने जो प्रपोज किया था वो इस तरीके के सिंबल थे। The name corp, जैसे the name copper was from Cyprus, ठीक है, कॉपर का जो नाम है साइप्रस से आता है, तो a place from where it was found for first time. तो कॉपर का नाम देखो साइप्रस से आया है, और साइप्रस से क्यों आया है, क्योंकि ये एक जगह का नाम है, तो इसीलिए कॉपर का नाम कॉपर पड़ा है। और इसका अगर हम सिंबल लिखेंगे तो सी यू करके लिखेंगे। नाउ आईयूपैक, यानी कि इसका full form International Union of Pure and Applied Chemistry, approves name of elements, यानी कि अब जो है आईयूपीएसी अप्रूव करता है किसी भी एलिमेंट का नाम। उससे पहले क्या होता था, उससे पहले ये होता था जैसे कोई एलिमेंट कहीं पर मिल गया, जैसे कॉपर है, कॉपर आपका साइप्रस में मिला, तो उसके ओरिजिन के हिसाब से उसका नॉमेनक्लेचर कर लिया। लेकिन अब ऐसा नहीं होता है। अब बोला है आईयूपीएसी एक संस्था है, ठीक है, <clears throat> ये क्या करता है, किसी भी न्यू एलिमेंट के नाम को अप्रूव करता है, ठीक। अब अगला पॉइंट देखते हैं, the first letter of a symbol is always written as a capital capital letter. तो यानी कि जब भी नाम लिखेंगे हम किसी एलिमेंट का तो जो फर्स्ट लेटर होगा वो हमेशा किसमें होगा, कैपिटल लेटर में होगा, इसका ध्यान देना। और जो सेकंड होगा उसका वो स्मॉल लेटर में होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे हाइड्रोजन है, एल्यूमिनियम का एग्जांपल मैंने दिया, कोबाल्ट का एग्जांपल दिया, तो फर्स्ट लेटर इनका कैपिटल में है और सेकंड स्मॉल लेटर में ये लिखा गया है। अब कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर को आपको दिए हुए हैं, ठीक है। जैसे एल्यूमिनियम का जो सिंबल है ए एल करके, आर्गन का है ए आर करके, है ना।
तो इस तरीके से ये सारे एग्जाम्पल हैं, किस तरीके से आई यू पी एस सी के अकॉर्डिंग इनका नाम लिखा जाता है, ये चीज़ें। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा एटॉमिक मास। तो हम समझते हैं कि एग्जैक्टली एटॉमिक मास होता क्या है। So first of all Dalton's atomic theory proposed the idea of atomic mass. ठीक है, एटॉमिक मास का जो आइडिया है सबसे पहले डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी में डिस्कस किया गया था, जिसने एक्सप्लेन किया the law of constant proportion so well. ठीक है, जिसने constant proportion, law of constant proportion समझाया था ना, मैंने बताया आपको, एक्सप्लेन किया है इससे पहले। So the next point is the mass of an atom of an element is called its atomic mass. यानी कि mass of an atom of an element, यानी कि किसी भी एक एलिमेंट का, किसी भी एक एलिमेंट के एक एटम का जो मास होता है ना, उसी को बोलते हैं एटॉमिक मास। इसका ध्यान देना, 1961 में IUPAC have accepted atomic mass unit, ठीक है, to express atomic and molecular mass of element and compound. यानी कि uh, क्या है, जैसे किसी भी एटम का, ठीक है, किसी भी एटम का या किसी भी मॉलिक्यूल का अगर मास आपको निकालना है तो एक नई यूनिट डिफाइन करी 1961 में। किन्होंने डिफाइन, किसने डिफाइन करी, आईयूपीएसी ने। ठीक है, आईयूपीएसी कोई एक संस्था है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन है, और उसका फुल फॉर्म मैंने बता दिया है ऊपर, यहाँ पर को आ, आप लोगों ने आईयूपीएसी का फुल फॉर्म देखा होगा, इंटरनेशनल यूनियन, ठीक है, international union of pure and applied chemistry, इसका पूरा नाम ही है। इसका काम ही यही है कि नोमेनक्लेचर करना, ठीक है, कोई भी नया एलिमेंट आपको मिलता है या कोई नया कंपाउंड आपको मिलता है तो उसका अगर नोमेनक्लेचर करना है तो उसको नाम देने का काम कौन करता है, आईयूपीएसी करता है, इसका ध्यान देना। तो 1961 में इन्होंने एक काम किया कि किसी भी एटम या कोई भी मॉलिक्यूल है तो उसका एटॉमिक मास अगर कैलकुलेट करना है या लिखना है, रिप्रेजेंट करना है, तो उसको एक न्यू यूनिट के थ्रू एक्सप्रेस किया जाएगा, जिस यूनिट को कहा उन्होंने एटॉमिक मास यूनिट। ध्यान देना, इसको शॉर्ट फॉर्म, इसको ए एम यू भी बोलते हैं या फिर यू भी बोलते हैं, यूनिफाइड मास, यू से भी इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे हम बोलते हैं ना कि किसी, जैसे मेरा वेट है, मेरा वेट कितना है, जैसे मान लो सिक्सटी के जी वेट है, ठीक है, तो ये यूनिट हो गई ना, ये यूनिट हो गई, मेरे वेट को मेज़र करने के लिए यूनिट हो गई के जी। तो ऐसे ही अगर आप किसी भी एटम के मास को क्या करोगे, मेज़र करोगे, किसी भी एलिमेंट के एटम का मास अगर आप मेज़र करोगे तो वो यूनिट पर मेज़र करोगे आप, ठीक है। ये भी एक मेजरमेंट का तरीका है जिसको सबसे पहले दिया था 1961 में आईयूपीएसी ने। अब देखते हैं ये वन यूनिट का मतलब क्या होता है। The atomic mass unit is defined as the quantity of mass equal to one upon twelve of mass of an atom of carbon twelve. यानी कि जो कार्बन 12 है ना आपके पास, जैसे कार्बन है, इसका जो मास होगा ना उसका ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे। किसी भी जैसे कोई नया एलिमेंट है, जैसे एल्यूमिनियम है, तो एल्यूमिनियम का अगर हमको मास कैलकुलेट करना है ना तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे वन अपॉइंट ट्वेल्व कार्बन के मास के वन अपॉइंट ट्वेल्व से, तब जा कर के जो आएगा, जो क्वांटिटी आएगी, जैसे मान लो एल्यूमिनियम का, मान लो हाइपोथेटिकली मैं ऐसे बता दे रहा हूँ टेन आ गई, ठीक है, तो ये जो है टेन यूनिट कहलाएगी। ध्यान देना, बस कंपैरिजन किया जाएगा कार्बन से। जैसे तुम ऐसा समझ लो ना, जैसे मान लो दो लोग हैं, दो लोग हैं, एक का नाम राम है, एक का नाम श्याम है, ठीक है। मान लो कि राम का वेट आपका थर्टी के जी है, थर्टी के जी है, और श्याम का वेट मान लो एट्टी के जी है, ठीक है। तो आप लोगों को कंपैरिजन करना है, जैसे मान लो कि राम के वेट से इसके वेट को कंपेयर करना है आपने, राम के वेट से इसके वेट को कंपेयर करना है, तो आप लोग क्या करोगे, ये जो एट्टी है ना, एट्टी को डिवाइड कर दोगे थर्टी से, ठीक है। जैसे एट्टी को डिवाइड कर दोगे थर्टी से, तो देखो इससे ये कट गया तो टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा। तो ये जितना भी आपका आ रहा है ना, ये जो क्वांटिटी आ रही है आपके यहाँ पर जो भी, तो इसको आप इसको मेज़र करोगे यू में, यूनिट, या ए एम यू कहोगे या यूनिट, ठीक है, ए एम यू या शॉर्ट फॉर्म में यू आप लोग इसको कह सकते हो। यानी कि प्रत्येक एलिमेंट का जो मास है ना, इसका फाइनल एक्सप्लेनेशन ये देख लो, कोई भी एटम है, ठीक है, उस एटम का अगर मास आपको निकालना है तो उसका मास आप कंपेयर करोगे किसके मास से, कार्बन ट्वेल्व के मास से, ठीक है। यानी कि वो कार्बन ट्वेल्व के मास से कितना ज़्यादा भारी है या कितना हल्का है, इसको आप लोग जनरली मानते हुए चलोगे। कार्बन के one upon twelve mass of an carbon of carbon twelve, atom of carbon twelve, मतलब ये करोगे। अगर इसको केजी में कंपेयर करोगे तो वन यूनिट जो है इतने केजी के लगभग होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस डेटा को याद रखना आप, ठीक है। अगर वन यूनिट है, आप कहोगे कि ये वन यूनिट कितने केजी के इक्वल होता है, तो ये होता है आपका इतने केजी के equal, one point six six into ten to the power minus twenty seven K G के equal. One unit is equal to इतना आ, होता है आपका। तो ध्यान देना। और दूसरी चीज़, कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं जिनका एटॉमिक मास दे रखा है यूनिट में। तो हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास होता है वन यूनिट, कार्बन का ट्वेल्व यूनिट, ठीक है, कार्बन का ट्वेल्व यूनिट माना गया है, ठीक है। अगर इसको ग्राम में कन्वर्ट करना है तो आप बेस किलोग्राम में तो आप इस नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे ना, तो यूनिट जो है कन्वर्ट हो जाएगा किलोग्राम में, और क्योंकि किलोग्राम और इसका जो यूनिट है वो ये है, रिलेशन ये है। तो इसी तरीके से बहुत सारे आप लोगों को ये टेबल याद कर लेना, क्योंकि अभी एटॉमिक मास कैलकुलेट करना आएगा आपका, तो वहाँ पर को ये टेबल हेल्प करेगा। तो सबसे पहले हाइड्रोजन है, One unit, carbon twelve unit, nitrogen fourteen unit, oxygen sixteen unit, sodium जो है ट्वेंटी थ्री हो गया, magnesium twenty four, sulphur thirty two, chlorine thirty five point five, calcium जो है फोर्टी। ठीक, अब एटम एग्जिस्टेंस देखो, एटम का एग्जिस्टेंस आपने पढ़ना है, यानी कि इसका अस्तित्व। ठीक है, अब क्या होता है कि atoms of most of elements are very reactive, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। अगर जो चीज़ बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है तो वो फ्री फॉर्म में एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता है, and it does not exist in free state. तो फ्री स्टेट में अगर कंबाइंड, मतलब फ्री स्टेट में अगर एग्जिस्ट नहीं करता है तो वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, कंबाइंड फॉर्म में, यानी कि एक एटम जो है दूसरे एटम से कंबाइंड करेगा। जैसे मान लो ये ऑक्सीजन है, तो ये ऑक्सीजन का एक एटम ना ये फ्री कभी भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ये क्या करता है, दूसरे या वो दूसरे ऑक्सीजन एटम के साथ क्या करेगा, बॉन्ड बना लेगा, जिससे ओ टू नाम का एक मॉलिक्यूल बन जाएगा। तो यहाँ पर एक नया शब्द आ रहा है, नया वर्ड आ रहा है, जिसको मैंने मॉलिक्यूल कहा है। तो इसका भी विशेष ध्यान देना, ये मॉलिक्यूल अभी डिफाइन करने वाले हैं कि ये मॉलिक्यूल क्या होते हैं। जनरली मैंने बता दिया है, जब दो या दो से ज़्यादा एटम जो है आपस में कंबाइंड होते हैं तो एक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करते हैं। और वो क्यों करते हैं, क्योंकि एटम जो है सिंगल स्टेट में कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है, ये बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है। बस आप लोग नोबल गैसेस जो अभी मैं बताऊंगा पीरियोडिक टेबल में जो नोबल गैसेस होते हैं वो फ्री स्टेट में रहते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होते हैं, ये बहुत ज़्यादा अनरिएक्टिव होते हैं, तो ये फ्री स्टेट में रहते हैं। बाकी के जितने भी एलिमेंट आपके हैं उन वो सब कंबाइंड फॉर्म में मैक्सिमम आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ठीक, यानी कि मॉलिक्यूलर फॉर्म वो रहेंगे। Only the atoms of noble gases यहाँ पर दिया भी है, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, radon are chemically unreactive and can exist in the free state as a single atom. ठीक है, इनके अलावा बाकी सारे के सारे कंबाइंड फॉर्म में ही रहते हैं maximum. ATOMS OF ALL elements, other elements, यानी कि एटम जो है अदर एलिमेंट्स के combined together to form molecules और आयंस। ठीक है, तो यहाँ पर देखो या तो एटम कंबाइंड होकर के मॉलिक्यूल बनाएंगे, ठीक है, या फिर आपका आयंस बनाएंगे। ध्यान देना जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं, यानी कि यहाँ पर को कोई भी चार्ज आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे एच टू ओ है तो ये एक न्यूट्रल है, यहाँ पर को ना तो पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है आपको होल, ना तो नेगेटिव चार्ज दिख रहा है, तो ये ओवरऑल क्या है, एक मॉलिक्यूल है। अगर आयन की बात करेंगे, जैसे मान लो आयन का एक एग्जांपल दे देता हूँ मैं, जैसे एच थ्री ओ पॉजिटिव, तो इस पूरे मॉलिक्यूल में पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है ना आपको, तो ये आपका आ जाएगा इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड, और जिसको बोलते हैं, जिस मॉलिक्यूल जिसको क्या बोलेंगे, आयन बोलेंगे। तो मॉलिक्यूल और आयन में यही डिफरेंस है, मॉलिक्यूल हमेशा न्यूट्रल होंगे और आयंस ओवरऑल उसमें कोई ना कोई चार्ज एग्जिस्ट करेगा, तो पॉजिटिव चार्ज या तो नेगेटिव चार्ज। ठीक है, और कई बच्चे मुझे क्वेश्चन करेंगे कि वह पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एग्जिस्ट नहीं कर सकते, तो देखिए क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे के क्या हैं, अलग अलग है एक दूसरे से, तो वो क्या करेंगे, एक दूसरे को म्यूचुअली कैंसिल कर देंगे। अगर म्यूचुअली कैंसिल कर देंगे तो वो बन जाएगा न्यूट्रल, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव निगेटिव को न्यूट्रल कर देता है, तो वो तो मॉलिक्यूल की कैटेगरी में आ जाएगा। तो ऐसा नहीं होगा, जहाँ पर को पॉजिटिव चार्जेस ज़्यादा होंगे तो उस मॉलिक्यूल में ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो वो वो आयन की कैटेगरी में आ जाएगा, ना कि मॉलिक्यूल के कैटेगरी में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मॉलिक्यूल को समझ लेते हैं। तो a molecule is in general a group of two or more atoms that are chemically bonded together. तो मैंने बता दिया था, जैसे एटम है, एटम आपस में केमिकली बॉन्डेड होंगे आपस में तो एक मॉलिक्यूल बना लेंगे। जैसे मैंने ऑक्सीजन का एग्जांपल दिया कि एक ऑक्सीजन दूसरे ऑक्सीजन के साथ जब केमिकली बॉन्ड बना रहा है, यहाँ पर डबल बॉन्ड बना करके ये ओ टू में आ जाता है, यानी कि ऑक्सीजन गैस, ठीक है। ऑक्सीजन अगर क्या है ना, अगर एटॉमिक फॉर्म में है तो इसका कोई भी यूज़ नहीं होगा हमारे लिए। जो हम सांस लेते हैं ना, हम सांस में ऑक्सीजन नहीं लेते बल्कि ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल, ठीक है। ऑक्सीजन जो गैस होता है ना, ऑक्सीजन गैस जिसका हम यूज़ करते हैं सांस लेने में, ब्रीथिंग में, तो वहाँ पर को हम ऑक्सीजन गैस यूज़ कर रहे हैं, ना कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, नहीं ऑक्सीजन का एटम, ठीक है। ऑक्सीजन का एटम यूज़ नहीं होता है वहाँ पे, ऑक्सीजन का जो मॉलिक्यूल है ना वो ज़्यादा हमारे लिए मायने रखता है, क्योंकि यही हम ब्रीथिंग में काम आ, काम में लाते हैं इसको, ठीक है। तो अब देखें आगे, a molecule is the smallest particle of matter, ठीक है। मॉलिक्यूल जो है मैटर का स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, एक्सेप्ट एलिमेंट, ठीक है, which is capable of an independent existence and show all properties of the substance. यानी कि ये इसलिए कहा गया है, देखो यहाँ पे, हालाँकि मैटर का स्मॉलेस्ट फॉर्म थोड़ी देर पहले हमने एटम को कहा था, ठीक है। अभी फिर नेक्स्ट चैप्टर में अभी आप पढ़ने वाले हो, एटम को भी डिवाइड करोगे अभी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन में, तो उस समय मैटर आपके सबसे स्मॉलेस्ट जो पार्टिकल होंगे मैटर के, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन हो जाएँगे। वो बात अलग है, अभी उनकी बात नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो, जो सबसे छोटा मैटर है ना, जो फ्री स्टेट में रहता है, फ्री स्टेट में रहता है, वो होता है आपका मॉलिक्यूल। ध्यान देना, मॉलिक्यूल ही ऐसा सबस्टेंस है, ऐसा मैटर है, स्मॉलेस्ट मैटर जो फ्री स्टेट में एग्जिस्ट करता है। इस बात का हमेशा ध्यान देना आप लोग, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए देखो यहाँ पर एच टू है, ठीक है, एच टू ओ है, is the smallest particle of water which shows all the properties of water. यानी कि एच टू ओ जो है ना मॉलिक्यूल, ये वाटर के जो कंप्लीट इसकी जो प्रॉपर्टीज है ना, उनको डिस्क्राइब कर सकता है सिंगल मॉलिक्यूल, ठीक है। एक सिंगल मॉलिक्यूल वाटर के वाटर की सारी प्रॉपर्टीज को जो है डिफाइन कर सकता है। अब आगे बढ़ते हैं molecule may have atom of same or different elements depending upon this molecule can be categorized into two categories. यानी कि कहने का मतलब ये है कि जैसे एटम है ना आपके पास, आ, वो एटम दूसरे अपने ही जैसे एटम से भी कंबाइंड हो सकता है और अपने से डिफरेंट एटम के साथ भी कंबाइंड हो सकता है। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसे यहाँ पर ऑक्सीजन था, एक ऑक्सीजन अपने ही जैसे दूसरे ऑक्सीजन से कंबाइंड होकर के O2 बना रहा था ना, O2 gas, ठीक है। एक सिनेरियो ये हो सकता है, एक दूसरा सिनेरियो भी यहाँ पर एग्जिस्ट कर सकता है, जैसे हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। देखो यहाँ पर ये अलग एटम है और ये अलग एटम है, ठीक है। यहाँ पर हाइड्रोजन का एटम है, यहाँ पर ऑक्सीजन का, तो ये अलग-अलग एटम भी आपस में केमिकली बॉन्डेड हो सकते हैं, केमिकली बाउंड हो सकते हैं और यहाँ पर फाइनली ये एच टू ओ बनाएंगे। तो मॉलिक्यूल जनरली या तो सेम एटम के थ्रू भी बन सकते हैं या डिफरेंट एटम के कॉम्बिनेशन से भी बन सकते हैं। तो इसीलिए इनको दो कैटेगरीज में यहाँ पर बांटा है। देखो डिवाइड किया है। देखो पहले होमो एटॉमिक, होमो का मतलब होता है एक जैसे, containing atom of same elements. अगर सेम एलिमेंट्स आपस में कंबाइन हो रहे हैं तो होमो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स बनाएंगे। अगर एक से ज़्यादा अलग-अलग प्रकार के एटम आपस में अगर मिल रहे हैं तो वो हेटेरो एटॉमिक मॉलिक्यूल बनाएंगे, जिनको हम कंपाउंड्स भी बोलते हैं, containing atom of different elements. जैसे यहाँ पर एस टू का एग्जाम्पल है, कार्बन डाइऑक्साइड का example C O two, N A C L है, C A C O three है, ठीक है। तो यहाँ तक है। फिर आगे एक नया वर्ड आता है आपका atomicity, the number of atoms present in one molecule, यानी कि एक मॉलिक्यूल में जितने एटम आपके प्रेजेंट होंगे वही उसके एटॉमिसिटी कहलाएंगे। ये क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में। देखिए कोई एटम दिया, कोई मॉलिक्यूल आपको दिया है, ठीक है, उस मॉलिक्यूल में आपको कहा जाएगा कि इसकी एटॉमिसिटी कितनी है, तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि इसमें कितने एलिमेंट मौजूद हैं, ठीक है। जैसे आर्गन पहला इसका फॉर्मूला ए आर होता है, तो आर्गन में केवल एक एटम है तो ये मोनो एटॉमिक हो गया। अगर मोनो एटॉमिक है मतलब एक ही एटम इसमें है तो ये इसकी एटॉमिसिटी वन होगी। ऐसे हीलियम है, हीलियम में भी एक ही होता है तो इसकी एटॉमिसिटी। अब यहाँ पर ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन में कितने एलिमेंट यहाँ पर कंबाइंड है, मतलब कितने एटम कंबाइंड है, एक ऑक्सीजन और दूसरा ऑक्सीजन बना करके O2 बना रहा है ना, यानी कि दो एटम, तो एटॉमिसिटी कितनी होगी, टू, ठीक है। ऐसे हाइड्रोजन के लिए है, हाइड्रोजन में भी दो आपको दिख रहा है यहाँ पर, दो हाइड्रोजन आपस में कंबाइंड हुए तो इस डाईएटॉमिक है, इसका, इसके लिए इसका जो एटॉमिसिटी है कितनी होगी, टू।
फॉस्फोरस है यहाँ पर देखो, फॉस्फोरस में पी फोर है, यानी कि फॉस्फोरस के कितने एटम आपस में कंबाइंड हुए हैं? चार। तो इसकी जो एटोमिसिटी है वो कितनी हो जाएगी? फोर। ऐसे सल्फर है, सल्फर एट, तो टोटल कितने सल्फर कंबाइंड हो रखे हैं? एट। तो इसकी एटोमिसिटी कितनी होगी? एट। तो बहुत सिंपल है, आपका एग्जाम में आएगा, कोई मॉलिक्यूल दिया होगा और कहेंगे कि उसमें उसकी एटॉमिसिटी कितनी है, तो आपने क्या करना पड़ेगा, उस एटम में से, जैसे मैं बताता हूँ एच टू का एग्जाम्पल देता हूँ, तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हुई बताओ चलो जल्दी। तो यहाँ पर को हम लोग गिनेंगे कि कितने एटम यहाँ पर प्रेजेंट है, दो तो हाइड्रोजन के हैं और एक ऑक्सीजन का है, तो टोटल टू प्लस वन कितना हुआ? थ्री। तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी है? थ्री है, इसका विशेष ध्यान देना। अब फिर नेक्स्ट आता है आपका केमिकल फार्मूला। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ तक समझिए इसको, फिर अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि केमिकल फार्मूला क्या होता है, यानी कि जब मॉलिक्यूल बन रहे हैं ना आपके, तो किस तरीके से मॉलिक्यूल आपस में कंबाइंड होकर के एक नया मॉलिक्यूल बनाते हैं और उस नए मॉलिक्यूल का जो केमिकल फार्मूला है वो किस तरीके से आप लोग लिखेंगे। ठीक है, जैसे एच टू ओ है ना, तो एच टू ओ है तो यहाँ पर को आपको कैसे पता चला कि ऑक्सीजन के साथ दो हाइड्रोजन ही कंबाइंड होंगे, चार हाइड्रोजन ही होंगे, छह हाइड्रोजन ही होंगे, दो ही क्यों हो रहे हैं। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल से एक्सप्लेनेशन करेंगे हम अगली वीडियो में, जिसका, जिसके हेल्प से हम लोग केमिकल फार्मूला बनाएंगे। कोई भी एटम है, कोई भी आपस में कंबाइंड होंगे, नया मॉलिक्यूल बनाएंगे, उस नए मॉलिक्यूल का केमिकल फार्मूला क्या होगा उसको लिखने की जो प्रोसेस है या मेथड है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ तक आप लोग क्या करेंगे, इसको राइट डाउन करेंगे, ठीक है, राइट डाउन भी करेंगे क्योंकि आपने नोटबुक बनाया है, उसमें आप इसको राइट डाउन कीजिए। बाकी फिर हम लोग अगली वीडियो में कल बात करेंगे, ठीक है, इससे आगे। ओके।